Hello guys, plus one के यूट्यूब के वीडियोस में आपका स्वागत है। आई होप कि मेरे वीडियोस आपको पसंद आ रहे हैं। बस इसी तरह से मेरे वीडियोस को लाइक, कमेंट और शेयर करना मत भूलिए। अगर आपको मालूम रहेगा तो ऑनलाइन कोर्स हमारा 19 अक्टूबर के बाद शुरू हो रहा है, तो आपको बहुत सारे कोर्सेज इसमें आने वाले हैं, जैसे कि web designing, advance Excel, computer hardware, electronics, electricals, जिसमें मोटर रिवाइंडिंग, वायरमैन, ये सब बहुत सारे ऐसे एम्बेडेड सिस्टम्स, ऐसे बहुत सारे कोर्सेज हम लोग ऑनलाइन की शुरुआत करने वाले हैं। हालांकि धीरे धीरे शुरू हो गए हर एक कोर्सेज, लेकिन इसकी जो शुरुआत हो जाएगी वो 19 अक्टूबर से शुरुआत हो जाएगी। तो अगर आपको इसके लिए अधिक जानकारी चाहिए तो 19 अक्टूबर के बाद आप मुझे कॉल कीजिए, ठीक है। अ, अगर आज का जो मेरा वीडियो है, आप प्लीज़ उसको लाइक और कमेंट में लिखना मत भूलिए कि ये वीडियो आपको कैसा लगा, और इस वीडियो को शेयर भी मत कर, अ, मत करना भूलिए, बिकॉज़ अगर आप शेयर करोगे तो ज़्यादा से ज़्यादा तक लोगों को पहुंचेगा। और, अ, जो हमारा कॉन्सेप्ट है कि मैं लोगों को एडुकेट करना चाहता हूँ, वो हमारा कॉन्सेप्ट यहाँ पे पूरा हो पाए। अगर आपने चैनल को SCRIBE नहीं किया अब तक तो प्लीज़ SCRIBE कर लीजिए। चलिए आज के टॉपिक की ओर बढ़ते हैं। आज का जो मेरा टॉपिक है वो है computer ram types, यानी कि कंप्यूटर की जो RAM रहती है उसके प्रकार कितने थे। इसमें मैंने जनरल टर्म्स में आपको बताने की कोशिश की है कि ये कंप्यूटर की श-, RAM की जो शुरुआत हुई वो कहाँ से हुई, आज हम लोग कौन से प्रकार का RAM इस्तेमाल करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए computer RAM की जो शुरुआत हुई थी वो है, ये देखो आप सबसे पहले देख रहे हैं यहाँ पे DIP, D I double P memory. तो ये डिप मेमोरी जो है वो एक आईसी के स्वरूप में रहता था। ये आईसी जो है वो एक प्रकार की मेमोरी है, RAM है। ओके, पहले के ज़माने में कैसा थे, बड़े-बड़े कार्ड्स आते थे, उसमें आपको अलग से आईसीज देते थे, जो हिसाब से आपको रिक्वायर्ड है वो हिसाब से आईसी बिठाइए और आपकी RAM बढ़ा सकते थे। इसके बाद जो शुरुआत हुई है सिप आ गई। ये जो सिप RAM जो है वो इस प्रकार से आते थे, जिसमें नीचे ऐसे पिन्स आते थे और ऊपर आईसीज लगी हुई रहती थी। ये इसके बाद आने वाले रैम्स है। इसके बाद जो जनरल आप देख सकते हैं कि ये वाले RAM आए जिसको हम लोग सिम बोलते हैं। उसके बाद 72 पिन्स का सिम आया, उसके बाद में डिम आ गया, ओके, जिसको हम लोग एच डी RAM के नाम से पहचानते हैं। उसके बाद D D R, D D R two, D D R three, D D R four जो भी लेटेस्ट चल रहा है। तो इतने सारे प्रकार के RAM है अवेलेबल। अभी हालांकि आज आप लेने जाओगे मार्केट में तो डी डी आर थ्री आपको मिल जाएगा और डी डी आर फोर मिलेगा। बाकी सब जो RAM है वो जनरली बंद हो चुके हैं। ओके, जैसे जैसे लेटेस्ट आते जाएगा वैसे वैसे नए नए रैम्स आते जाएंगे, लेकिन अभी लेटेस्ट में आप डी डी आर फोर का इस्तेमाल नए मदरबोर्ड्स में आप कर सकते हो। तो ये सब में फ़र्क क्या है और ये सब, अ, कैसे दिखता है वो चलो देखते हैं हम लोग। अभी ये देखो आपके सामने जो अभी दिख रहा है ये 1981 का RAM कार्ड है। पहले के RAM के स्लॉट नहीं थे, पहले आपके कार्ड स्लॉट में ही RAM को बिठाना पड़ता था। ओके, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे I S S slot का आपको कनेक्टर दिख रहा है, जिसमें ये आपको सिक्सटी फोर यानी कि सोलह के बी का RAM है ये। ये जो आपको दिख रहा है चित्र स्पेसिफिक वो है सिक्सटीन के बी का RAM. ओके, के बीज़ में RAM था उस ज़माने में, तो क्योंकि ज़्यादा एप्लीकेशंस नहीं थे ना, इसके लिए के बीज़ में RAM था। लेकिन इसकी जो कैपेसिटी है सोलह के बी से लेकर सिक्सटी फोर के बी तक की जा सकती थी और इसकी जो स्पीड थी वो थी five hundred mega hertz, sorry five hundred नहीं, फाइव, ओनली फाइव मेगा हर्ट्स थी। ओके, आ, तो ये जो स्पीड की बात कर रहा है और ये के बी की बात कर रही है, ये क्या है? तो यहाँ पे ऐसा होता है कि एक जो रहता है उसकी कैपेसिटी और एक रहता है उसकी फ्रिक्वेंसी। कैपेसिटी का मतलब है ये एक साथ में कितना डेटा हैंडल कर सकता है, तो ये सिक्सटीन के बी से लेकर सिक्सटी फोर के बी तक का डेटा हैंडल कर सकता है और कितनी स्पीड से, यानी कि कितनी फ्रिक्वेंसी, तो फाइव मेगा हर्ट्स ओनली, खाली पाँच मेगा हर्ट्स पे ये काम करने वाला है, क्योंकि उस ज़माने में डॉस पे ही जनरली काम होता था तो इसके लिए ज़्यादा फ्रिक्वेंसी की ज़रूरत नहीं पड़ती थी, तो फाइव मेगा हर्ट्स पे आपका काम हो जाता था। इसके बाद लेकिन, और ये बहुत ही महंगे थे उस ज़माने में, बहुत ही कॉस्टली माना जाता था। उसके बाद RAM थोड़े से और चेंजेस हुए, क्योंकि अभी एप्लीकेशंस धीरे धीरे आने लगे मार्केट्स में, तो उनको RAM की कैपेसिटी भी बढ़ानी थी। तो RAM अभी कैसे आने वाले, कार्ड के स्वरूप में ही आते थे, लेकिन यहाँ पे ऐसे खाली बॉक्स आते थे। ओके, और आईसीज आपको अलग से मिलते थे। ओके, जैसे मैंने आपको बताया DIP pins, D I double P दिख रहे हैं ना आपको, उस प्रकार के आईसीज आते थे जो आपको इस बॉक्स में आपको बिठाने पड़ते थे। ओके, जितने ज़्यादा आप आईसीज बिठाएंगे उतना जो है उसकी कैपेसिटी बढ़ा सकते हैं। यहाँ पे सिक्सटी फोर के बी से लेकर टू फिफ्टी सिक्स के बी तक की कैपेसिटी आप बढ़ा सकते थे। हालांकि उसके बाद टू एम बी तक भी इसकी कैपेसिटी आने लगी थी, लेकिन फ्रिक्वेंसी जो है five hundred mega sorry five mega hertz ही रहती है। ओके, ये नाइनटीन एटी टू की बात है। इसके बाद और थोड़े चेंजेस हुए नाइनटीन एटी फाइव के अंदर, कैपेसिटी जो है उसकी बढ़ा दी गई और फ्रिक्वेंसी भी बढ़ा दिया गया। ये टू एम बी तक की डेटा स्टोरेज कैपेसिटी दो से चार एम बी तक ये जा सकती थी। आप जितने जितना बड़ा कार्ड लोगे उतनी बड़ी ज़्यादा से ज़्यादा आईसीज आप बिठा सकते थे, तो RAM की जो कैपेसिटी थी उतनी बढ़ा सकते थे और फ्रिक्वेंसी जो है टेन मेगाहर्ट्ज़ पे चलती थी। ओके, ये नाइनटीन एटी फाइव की बात है। तो उसके बाद जो RAM आया वो था SIP, S I double P. Okay, ये कुछ इस प्रकार से देखने वाले, ये हालांकि पिक्चर क्लियर नहीं है यहाँ पे, लेकिन ये जो RAM है वो टू एट सिक्स के मदरबोर्ड्स में ज़्यादातर इस्तेमाल होता था। ओके, तो टू एट सिक्स के motherboard में अगर आपको RAM बिठाना है तो इस प्रकार के ऐसे पिन्स आती थी। ये देखिए आप देख सकते हैं यहाँ पे पिन्स है और यहाँ इस टाइप की RAM आती थी जो आपको इसमें बिठा देनी पड़ती थी। ओके, ये पूरा RAM अलग से आपको मिलता था। हालांकि इसका जो कॉस्टिंग है पहले वाले RAM से काफ़ी सस्ता था RAM, और फ्रिक्वे टू एम बी का इतना छोटा सा RAM प्लस दस मेगाहर्ट्ज़ की फ्रिक्वेंसी, ये नाइनटीन एटी सिक्स की बात है, टू एट सिक्स मदरबोर्ड्स के हिसाब से।
फिर आया 1988 के आसपास ये जो RAM का पूरा क्राइटेरिया है पूरा हिस्ट्री चेंज कर दिया। RAM के लिए वो लोग ने अलग से स्लॉट दे दिया, जैसे कि यहाँ पे RAM के लिए अलग से स्लॉट है लेकिन इतना सक्सेसफुल नहीं है। फिर वो लोग ने स्पेसिफिकली स्लॉट बना दिए रैम्स के। आज भी आप देख सकते हैं अपने लेटेस्ट जो मदरबोर्ड्स है उसमें RAM के अलग से स्लॉट्स होते हैं। तो उस ज़माने में जो नया RAM आया वो था ये आपको सामने जो दिख रहा है उसको हम लोग बोलते हैं SIMM RAM, S I double M. देखिए आपको यहाँ पे मैंने बताया था स्टार्टिंग में ही, ये S I M S I double M जो कि तीस पिन का RAM है, ये थर्टी पिन्स का, ओके। और इसकी जो खासियत है वो टू फिफ्टी सिक्स के बी से लेकर कैपेसिटी फोर एम बी तक की इसकी कैपेसिटी हो सकती थी, लेकिन इसकी फ्रिक्वेंसी बढ़ा दी गई है, सोलह मेगाहर्ट्ज़ कर दी गई है, ओके। ये 1988 की बात है। उसके बाद में जो RAM आया वो था 72 पिन सिम, यानी कि उसकी साइज़ और बढ़ा कर दी RAM की और पिन्स बढ़ा दिए। उसकी वजह से क्या होगा कि कैपेसिटी बढ़ा दी गई, यानी कि एट एम बी तक की इसकी कैपेसिटी, आठ एम बी, सोलह एम बी तक भी मिलता था ये RAM. हालांकि उस ज़माने में डॉस काफ़ी फेमस हो गए थे, एप्लीकेशंस भी आ चुके थे, गेम्स आए थे, नए नए एप्लीकेशंस आ रहे थे मार्केट में, तो ये RAM काफ़ी सक्सेसफुल चला। ये पी वन के आसपास की सीरीज़ के, पी वन में ज़्यादातर ये चलते थे, ओके। फोर एट सिक्स और पी वन में ज़्यादातर आपको जो RAM देखने मिलेंगे वो सेवेंटी टू पिन्स के मिलेंगे। ये खाली, लेकिन इसकी जो फ्रीक्वेंसी बहुत ही कम थी, सिक्सटीन मेगाहर्ट्ज़ ओनली। इसके बाद नाइनटीन एट, नाइनटीन नाइन्टी एट और टू थाउजेंड के आसपास एच डी RAM की शुरुआत हुई, जो कि पी वन से उसकी शुरुआत हुई थी और पी थ्री तक ये चला। मतलब पी वन, पी टू और पी थ्री तक आपको एच डी RAM ही मिला, स्टैटिक डायनामिक RAM ही आपको देखने मिलेंगे। ये जनरली हंड्रेड मेगाहर्ट्ज़ से लेकर वन थर्टी टू मेगाहर्ट्ज़ के आसपास इसकी फ्रीक्वेंसी थी। हालांकि दो सौ मेगाहर्ट्ज़ तक ये RAM चलता था। आप लेटेस्ट अगर पी थ्री के अंदर जो एच डी RAM लगता था वो तकरीबन टू हंड्रेड मेगाहर्ट्ज़ की आसपास उसकी फ्रीक्वेंसी आती थी। ये थी H D RAM. H D RAM पहचाने की खासियत इसमें ना ऐसे दो नॉच रहते थे, सेवेंटी टू पिन में एक नॉच और तीस पिन में कोई नॉच नहीं था। ये उसके चेंजेस है, ओके। और ये काफ़ी बड़े थे साइज़ में एच डी RAM, ये दोनों आगे के दोनों RAM से, ओके। तो ये आराम से पहचान में आ जाता था। इसके बाद आया D D R one RAM. D D R one जो RAM है उसकी मेगाहर्ट्ज़ की यानी फ्रिक्वेंसी जो है टू सिक्सटी सिक्स मेगाहर्ट्ज़ से लेकर चार सौ मेगाहर्ट्ज़ के आसपास ये उसकी फ्रिक्वेंसी थी काम करने के। और कैपेसिटी की अगर मैं बात करूँ तो five one two M B से लेकर one G B, two G B, four G B ऐसे अलग अलग रेंज में मिलते थे। ये थे D D R one RAM, okay. फिर आया D D R two RAM जो कि दो हज़ार आठ दो हज़ार नौ के आसपास आया। तो डी डी आर टू की खासियत थी फाइव थर्टी थ्री मेगाहर्ट्ज़ से लेकर, अभी यहाँ पे देखो आप मेगा हर्ट्ज़ बढ़ रहे हैं, ओके। यहाँ पे देख रहे हो तो चार सौ मेगाहर्ट्ज़ तक का था, यहाँ पे आठ सौ मेगाहर्ट्ज़ तक का ये रैम्स आने लगा। ये है डी डी आर टू। और हालांकि पिन्स की पिन्स काउंट भी उसके बढ़ने लगे थे, ओके। यानी यहाँ पे समझो वन सिक्सटी एट पिन्स था, यहाँ पे ज़्यादा पिन्स हो गए और ज़्यादा पिन्स हो गए, इससे दो सौ चालीस पिन्स है इसके अंदर आसपास, ओके। फिर डी डी आर थ्री के अंदर भी दो सौ चालीस पिन्स, लेकिन फ्रिक्वेंसी और बढ़ा दी गई, जिसकी फ्रिक्वेंसी थी one zero sixty six megahertz से लेकर One six double zero megahertz तक की, यानी कि सोलह सौ मेगाहर्ट्ज़ तक की फ्रिक्वेंसी बढ़ा दी गई। ओके, और आज जो लेटेस्ट में हम लोग यूज़ कर रहे हैं वो है ये डी डी आर फोर। हालांकि अब तक पूरी तरह से मार्केट में नहीं आया हुआ है। जो लेटेस्ट अगर आप बोर्ड खरीदोगे तो उसके अंदर आपको डी डी आर फोर के स्लॉट्स आएंगे। इसकी जो फ्रिक्वेंसी है दो हज़ार एक सौ तैंतीस मेगाहर्ट्ज़ से लेकर बत्तीस सौ मेगाहर्ट्ज़ तक की कैपेसिटी, ये फ्रिक्वेंसी है उसकी। और कैपेसिटी की बात करें तो two G B, four G B, eight G B, sixteen G B और थर्टी टू जी बी तक ये अवेलेबल है। हालांकि सिक्सटी फोर जी बी भी लोग बोल रहे हैं कि आ गया है, तो सिक्सटी फोर जी बी भी शायद उसका हो सकता है, और वन ट्वेंटी एट जी बी का भी RAM आएगा आगे चल के। ओके, ये है सब है डी डी आर फोर। तो इतने सारे प्रकार के जो रैम्स है, आपको कैसे मालूम पड़ेगा कि मेरे motherboard में कौन सा RAM बैठेगा, राइट? ये सवाल आपके सामने आ जाएगा। तो बहुत ही सिंपल बात है, आप देख सकते हैं आपके RAM स्लॉट जो रहेगा ना आपके motherboard में, यहाँ पे वोल्टेज लिखा हुआ रहेगा 1.5 वोल्ट, 1.8 वोल्ट, 1.3 वोल्ट, टू, थ्री पॉइंट थ्री वोल्ट। तो इस वोल्टेज के आधार पे आपको मालूम पड़ जाएगा कि आपको आपके motherboard के अंदर कौन सा RAM बैठने वाला है। मैं आपको वोल्टेज का पूरा क्राइटेरिया बता दूं। अगर आपके motherboard में एस डी RAM बैठता है तो एस डी RAM जो था, यहाँ पे उसकी फ्रिक्वेंसी मैंने बताई है कि इतनी फ्रिक्वेंसी है, और ये थ्री पॉइंट थ्री वोल्ट पे चलता था। फिर डी डी आर वन जो RAM है ना, उसके कार्ड स्लॉट में, मतलब जो RAM स्लॉट है ना, वहाँ पे लिखा रहेगा टू पॉइंट फाइव वोल्ट या टू पॉइंट सिक्स वोल्ट। फिर डी डी आर टू आ गया तो उसके अंदर ऐसा वन पॉइंट एट वोल्ट लिखा रहेगा। डी डी आर थ्री में वन पॉइंट फाइव, यहाँ पे देखो एग्जांपल में डी डी आर थ्री का बताया वन पॉइंट फाइव वोल्ट, राइट। तो वन पॉइंट फाइव वोल्ट रहेगा तो डी डी आर थ्री, और डी डी आर फोर में वन पॉइंट टू वोल्ट रहता है। यानी आप देख सकते हैं कि वोल्टेज कम हो रहा है और फ्रीक्वेंसी बढ़ रहा है। देखो यहाँ पे फ्रीक्वेंसी का टेबल है, ये फ्रीक्वेंसी देखो पहले हंड्रेड था, फिर टू सिक्सटी सिक्स हो गया, फिर five thirty three, one zero six six, two one three three, right, और मैक्सिमम इतना। तो फ्रीक्वेंसी बढ़ाने के लिए वोल्टेज को लोग को कम करना पड़ता है। ओके, तो यहाँ पे वोल्टेज कम हुआ है, फ्रीक्वेंसी बढ़ गया है। ये RAM की खासियत है। तो डी डी आर फोर की फ्रीक्वेंसी सबसे ज़्यादा है आज की तारीख में, और इसमें वोल्टेज सबसे कम है, one point two volt only. Okay, तो और D D R one two three four के अंदर डिफरेंस आप देखोगे ना, तो सभी में वन नॉ-, सिंगल नॉच ही है, लेकिन सिंगल नॉच थोड़े से अलग है। ये देखो डी डी आर वन का नॉच इधर इस तरफ है, तो डी डी आर टू थोड़ा सा आगे है, डी डी आर थ्री और थोड़ा सा आगे कर दिया, और डी डी आर फोर ये दोनों के बीच में डाल दिया गया है, राइट। तो इस प्रकार से थोड़े बहुत चेंजेस किए गए हैं। हालांकि नॉचेस से ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन कौन सा RAM कहाँ पे बिठाना है ये मेन इंपॉर्टेंट है। तो आप motherboard पे वोल्टेज के आधार पे आप डिसाइड कर सकते हैं कि मेरे में, मेरे motherboard में कौन सा RAM बैठने वाला है। तो आई, आई होप कि मेरे वीडियो आपको पसंद आए। आप प्लीज़ शेयर करना ना भूलिए इस वीडियो को। अगर आप लाइक भी कीजिए और प्लीज़ कमेंट में लिखिए कि ये वीडियो आपको कैसा लगा। और अगर आपने मेरे Channel को अब तक SUBSCRIBE नहीं किया तो प्लीज़ SUBSCRIBE कर लीजिए। Thanks for listening.